देखो, जैसे यह लिखा है effect of non-registration, तो यह इसके effect से, लेकिन जहां पे भी मैं exception बोलूँगी, तो इन सारी situation को opposite कर देना, ऐसी situation का आना, जहां पे यह वाली सारी चीज़ें valid नहीं रहेंगी, वो हो जाएगा exception, मतलब उसका opposite, तो कुछ situations, कौन सी रहेंगी वो पर अभी study करेंगे, exception का मतलब समझ में आया? Yes ma'am, सबको clear है? Ma'am, मैं पर से बता सकती है ma'am, हाँ मिटा, देखो, exception का मतलब, law में, क्या होता है, हमने जो भी conditions study की, यह जितनी भी suppose, हम में क्या पढ़ रहे थे हैंपन, effects of non-registration, यह तीन points है न, तो इसमें मैंने क्या बताया कि civil suit नहीं कर सकते हैं, आप claim नहीं मांग सकते हैं, आप third party के against case नहीं कर सकते हैं, तो यह इसके effects थे, लेकिन जहां पर भी मैं exception लगाऊंगी, तो जो above, जो उपर वाले points है, वो पूरे opposite हो जाएंगे, किसी situations में, तो कौनसी ऐसी situations होंगी, कि जो उपर हमने study किया, वो valid ही नहीं रहेगा, वैसे यह है valid, बट कुछ ऐसी conditions या situations का आना, जहां पर यह वाला valid नहीं होगा, तो उसको बोलेंगे exception, exception का मतलब होता है, just उसका opposite करना, या वो जो situations हैं, वो अब valid नहीं है, कुछ cases में, आया समझ में अब? Yes, ma'am. अब देखो, कौनसे situations हैं, जहां पर effect of non-registration का कोई असर नहीं पड़ेगा, पहला point देखो. जो तीसरी parties हैं, third parties, वो तो case कर सकती हैं, यह नहीं कर सकता है, यहां पर देखो, no civil suit by the firm against third parties, हम register नहीं हैं, इसलिए हम third party को नहीं कर सकते हैं, लेकिन अगर third party register है, वो तो case कर सकती हैं, थर्ड़ पार्टी में स्यू, the firm और any of its partners, आया समर्ज में? Yes ma, next, देखो, the firm, जो अपनी firm है, अगर, 100 पैसे कम का, देखो, अगर हमको किसी के ओपर case करना है, और हमको recovery amount 100 पैसे कम है, तो अपन कर सकते हैं, civil suit, बोलो कि क्या मतलब, मैणम, civil suit के लिए 100 पैं, उतना तो क्या बोलते हैं, पेपर वर्क महीं चले जाएगा, होता है की ने? बोलोगे की नहीं, बोलोगे, बताओ, तो अगर आपका amount 100 पैसे कम तक का है, तो आप civil suit कर सकते हो, यहां पी देखो, recovery case जो लिखा है, मैंने, अबव में civil suit नहीं कर सकते हैं, लेकिन अगर आपका amount का claim 100 पैसे कम तक का है, तो आप कर सकते हो, बताओ, अगर हम firm को बंद करना चाते हैं, dissolve करना चाते हैं, खतम, तो हम file suit कर सकते हैं, The firm may sue for the resolution, यहां फिर ऐसी firm जो dissolve हो चुकी है, उसके accounts के लिए, Accounts मतलब, खाते भई वगर रहते हैं, और the accounts of a dissolved firm, Next देखो इसमें, जो official assignee होते हैं, official assignee, देखो, कैसे होंगे देखो, मतलब, जो receiver होंगे, court की तरफ से, Official मतलब, government से हैं न, अगर आपका firm dissolve हो रहा है, Firm dissolve कब होता है, जब partners, पूरे के पूरे, Insolvent हो जाते हैं, insolvent समझते हो, दिवालिया निकल जाता है, उनका, उनके पास amount नहीं, बिजनेस करने के लिए, पूरा बिजनेस उनका डूब रहा है, सब लॉस में चल रहा है, तो ऐसी situation को बोलते हैं, Insolvency की partner का दिवालिया निकल जाता है, और ऐसी situation में क्या हो जाता है, फर्म को dissolve करना पड़ता है, आ रहे हैं समझ में, क्या बोली में, बता, तो जो official assignee होगा उस time पे, जैसे अगर insolvent होगे हैं, partners, तो कोई भी एक partner court में application दे सकता है, फर्म को dissolve करनेगी, क्योंकि एक के loss के वज़ए से सब को loss जेलना पड़ता है, यहां तो उस partner को हटाना पड़ता है, यहां फिर फर्म डिजॉल भी हो जाती है पूरी, तो जो official assignee होते हैं, वो मिशा कौन होता है, court होता है, तो उसके पास ऐसी situation में power आजेगी, to realize the property of an insolvent partner, एक second, to realize the property of an, insolvent partner, उसकी property को बेच के, उससे जो भी पैसा मिलता है, वो फर्म को देगी, क्योंकि फर्म को loss हो रहा है, यहां debtors होते हैं, जो देंदार होते हैं, जिनको अपने को पैसे देने रहते हैं, sorry, देंदार नहीं, हां, देंदार हैं, जिनको अपने को पैसे बगएरा देने हैं, तो हम उसकी property को बेच के, उसके पैसे से हम अपना court क्या कर सकती हैं, उनके पैसे को चुका सकती है, अभी वो case देखा था, नीरव मोधी का, कहा है नीरव मोधी, सुना है, highlights पे अभी, extradition treaties, पढ़िए, इंडिया की, देखो एक word लिख रही हूँ, extradition, क्या है बता हूँ, सुना है word, अचा नीरव मोधी सुना है, PNB bank fraud, यस माम, क्या है यह, क्या केस का है, बस बताओ, simple simple, एक दो वर्ट्स में बताओ, सुना है, ब्लाक मनी का, कर्ट्शन है कुछ, कुछ, कौन बोला, नम नम जिता, अचा, कर्ट्शन है, बट ब्लाक मनी नहीं है, कुछ और बोलो, आयुशी, मैं, फ्यूजिटिव है, पूरा, लोन, लेके चले गया, हाँ, लेके चले गया, फ्यूजिटिव है, लेकिन, एक्स्ट्रडिशन ट्रिटी क्या होगी, आस्ता, आयुशी, देखो, इसने जो फ्रॉड किया, तो गवर्मेंट में क्या किया, इसकी प्रॉपर्टी को सील कर दिया था, सुना था, यस मैम, प्रॉपर्टी को सील किया, कुछ एक न्यूजिटिव में दिखा रहा था, एक बंगलो हो था, हंड्रेट करोट्स का, उसको पुरा डिबॉलिश कर दिया, और प्रॉपर्टी अपने अंडर कर दी, है न, तो ऐसी कुछ सिच्वेशन होती है, जब गवर्मेंट के पास राइट होता है, उनकी प्रॉपर्टी को जब्त कर ले, और उसी को बेच के, जिसने जिनके पैसे खाये, उनके पैसे उनको लॉट आए, आ रहे हैं समझ में, तो रिसीवर यां कोट के पास पावर होता है, कि वो प्रॉपर्टी को रिलाइज कर सके, इसमें इंसॉल्वेंट पार्टनर के लिए, आगे देखो, फिफ्ट पॉइंट इसमें, अगर फिर्म रजिस्टेड नहीं है, लेकिन उस फिर्म का ट्रेड मार्क, है न, उस फिर्म का कॉपी राइट, उनके पेटिंज का अगर कोई गलत यूज कर रहा है, तो वो केस फाइल कर सकती है, फिर्म भले ही रेजिस्टेड नहीं हो, लेकिन कोई और उनका गलत यूज कर रहा है, trademark का, copyright का, patents का, तो जो wrongfully use कर रहे हैं कोई भी third party तब ऐसी situation में वो उनके ओपर case कर सकती है जैसे ये वाला case देखो, ये वाला first No civil suit by the firm against third parties है ना, लेकिन अगर वो इनका गलत use कर रहे हैं तो वो इस third party के against case कर सकती है Next देखो इसमें जो rights है, partners के जो rights है, partners के वो किसी भी कीमत पर affected नहीं होगे, rights of partners are not affected non registration उनके rights रहेंगे आपस में क्योंकि उन्होंने partnership date sign किये तो उनके जो भी rights है ऐसे नहीं कि उनके rights को कोई खतम कर रहा है जो भी ऐसे नहीं कि कोई उनके उपर क्या बलते हैं, extra pressure डगा रहे है money का ये सब नहीं रहेगा नेक्स देखो, अगर कोई partner any partner कुछ misconduct करता है misconduct करता है, ठीक है तो उस misconduct की वज़े से जो भी damages आएंगे तो उसके against case हो सकता है तो firm file करेगी कोई single partner नहीं करेगा पूरी की पूरी firm उसके उपर क्या करेगी case file करेगी firm में file a suit उस partner के against any partners misconduct जिसकी वज़े से damages हो रहे है next इसमें देखो arbitration clause मैंने कल बताया था क्या बताया था बता क्या होता है arbitration clause किसके लिए होता है disputes की वज़े से होता है disputes within partners अगर partners का आपस में dispute है तो यह लोग suit file कर सकते है आ रहे है समझ में conditions और situations बताओ कोई doubt है तो पूछो rights and liabilities of minor partner in a registered firm under partnership act अब देखो कुछ words बता रही हूं terms section 11 of partnership act क्या बोलता है देखो section 11 of partnership act यह बोलता है जो minor agreement है जो minor agreement है यहां पर एक word use करेगा जो मैंने अभी आपको बताया था यह नहीं करें जिस दिन आपने माइनर के साथ agreement किया चाहिए वह form registered हो यह unregistered हो आपका agreement उसके साथ from the very beginning क्या है zero and null void as initial मतलब is null from the very beginning आया समझ में ab initio की meaning बताई थी ना मैंने थोड़ी दिर पहले थी किसमा एन यह समझ देर फोर अब एक और लांगविज बता रही हूं मैं अन इन फॉर्शियेबल वर्ट सुना है अन इन फॉर्शियेबल अन इन फॉर्शियेबल का मतलब होता है आप नोट सपोर्टेट बाय लोज थी खर in your अन इन फॉर्शियेबल का मतलब है नौट सपोर्टेट बाय लोस ब्रेकेट में क्या लिखा है वेलहिए नॉट सपोर्टेट बाय लॉना इन इन लॉट उसको सपोर्ट नहीं करेगा है अब दर माइनर एग्रिमेंट अब देखों बुक में कैसा लिखा रहेगा लैंग्विज में अब बुक की लैंग्विज सम्मझने की कोशिश करते हैं देखों माइनर एग्रिमेंट विट फर्म इस वॉइड एव इनिशियो एंड दर्स इट इस अनिशियो बुक में ऐसा लिखा रहेगा यह ऐसे लिखा ही है आप लोगों को देखों एंड दर्स इट इस अनिशियो बुक का मतलब है नॉट सपोर्टेट बाई लोग और वॉइड एव इनिशियो का मतलब होता है की नल है तो देखों माइनर एग्रिमेंट इस वॉइड एव इनिशियो मतलब फॉम दर्वेरी बिग्निंग इस नल और देट इस वाई इस नॉट सपोर्टेट बाई लोगों टो श्रम मर्मेंट आया समझ मैं आप New York येस्ट मैं नॉट सपोर्टेट बाय इंडियन गवरमें तो इंडियन गवरमेंट नहीं लिखना अपनी को अपने को सर्फ एक्जाम में क्या लिखना है नॉट सपोर्टेट बाय लॉग अने फॉर्शेबल का मतलव यह हुट है कि डाउट है कोई समझ में आया है यहां तक कोई डाउट जैसे अपने बताया है कि हम इसको बुक के लैंगेज भी लिखेंगे या जो आपने इसके कि अरे समझ में यहां यहां डारेक्ट है ना बीज बीज में ऐसे वर्ट यूज करना अच्छा लगता है इंप्रेसिव रहेगा जो चेकर आपका सेख करेगा जैसे अभी एक बटाये न वॉइड है बनीशो ऐसे में सब तीन चार वर्ट सी बोलोंगी यूज करने क्लिए आया समझ में तो और आपको इसको ऐसे एक्स्प्लेइन करना पड़ेगा ठीक है यह समझ में